गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, कैसे हो? मस्त होंगे। और जो काम आ रहा है वो आप टाइम से टाइम करते होंगे, ये मेरे को आपसे उम्मीद है। और अपन ने चैप्टर रीड किया था थर्ड माय फैमिली. अब माय फैमिली के चैप्टर रीड होने के बाद अपन उसके क्या करने जा रहे हैं, क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन आंसर में फर्स्ट बी क्वेश्चन लिखा हुआ है माय फैमिली. अब इसमें आपको क्या बताना है, माय फैमिली के बारे में आपको ये फिलअप्स करने हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है there are members in my family, अपनी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं वो आपको यहाँ पे फिल करने हैं। अब आपकी फैमिली में कितने मेंबर हैं, जितने आपकी फैमिली में मेंबर होंगे, जितने होंगे उतने मेंबर की संख्या आपको यहाँ पे फिल करनी है। जैसे मेरी फैमिली में फोर मेंबर है तो मैं फोर लिख दूंगी, पर मेरे को तो नहीं पता कि आपकी फैमिली में कितने हैं, आपकी फैमिली कैसी है, जॉइंट है या न्यूक्लियर है, वो मेरे को कुछ नहीं पता। तो आपकी फैमिली में जितने मेंबर्स हैं वहाँ वो संख्या आपको फिल करनी है। जैसे मैं लिख रही हूँ there are four members in my family, पर आप फोर नहीं लिखोगे, जितने आपकी फैमिली के अंदर मेंबर्स है, जितनी संख्या है, जितने लोग हैं, वो संख्या यहाँ पे फिल करनी है। सेकंड क्वेश्चन लिखा हुआ है my family is a, my family is a family nuclear family या जॉइंट फैमिली। अब आपकी फैमिली कैसी है, जॉइंट फैमिली है या न्यूक्लियर फैमिली है। जैसे आप अपने दादा दादी, चाचा चाची सबके साथ में रह रहे हो तो वो फैमिली कैसी होगी, जॉइंट फैमिली। अगर आप सिर्फ अपने मम्मी पापा के साथ और अपने बहन भाई जो रह रहे हैं, आप सिर्फ अपने मम्मी पापा और अपने बहन भाई के साथ रह रहे हो तो वो कौन सी फैमिली होगी, न्यूक्लियर फैमिली। ज़्यादातर पता है कि लोग क्या कैसे रहते हैं, जॉइंट फैमिली में रहते हैं। तो यहाँ आप क्या करोगे, फिल जॉइंट फैमिली। जिनकी फैमिली जॉइंट नहीं होगी वो फिल करेंगे न्यूक्लियर, और जिनकी फैमिली जॉइंट है वो यहाँ पे जॉइंट लिखोगे। ऐसे नहीं कि मैंने यहाँ जॉइंट लिखा है तो आप भी सब जने जॉइंट लिखो, ये कंपलसरी नहीं है। थर्ड क्वेश्चन लिखा हुआ है और family members love and take, फिर आगे क्या आएगा, care, C A R E, care of one another. All family members क्या करते हैं, एक दूसरे से प्यार करते हैं और एक दूसरे की क्या करते हैं, केयर करते हैं, परवाह करते हैं एक दूसरे की। तो यहाँ क्या आएगा, केयर ऑफ वन अनदर, और family members love and take care of one another. Question number C देखो लिखा है, वो क्या लिखा हुआ है, I help my family by select correct options from the given box. आपके ये बॉक्स के अंदर जो लिखे हुए हैं इनको सेलेक्ट करके इनमें से देख के आपको यहाँ पे आंसर देना है। अपन फैमिली की कैसे हेल्प कर सकते हैं, आप अपने पेरेंट्स की या फैमिली में जो भी मेंबर्स है उसकी हेल्प कैसे करोगे, उसके बारे में आपको ये बताना है। और ये बॉक्स बना हुआ है, इसमें से इसको आपको ये आंसर देना है।
अब देखो फर्स्ट लिखा हुआ है keeping the things at their proper place. इसका अर्थ क्या हुआ, अपन को कोई भी चीज कहाँ पे सही जगह पर प्रॉपर प्लेस पे रखनी चाहिए। इधर उधर घर में बिखरी हुई चीज को नहीं रखनी चाहिए। जहाँ से अपन कोई भी चीज को लेते हैं वहाँ पे वापस उस। Completing class work homework in time, अपन को हमेशा क्लास वर्क को और होमवर्क को हमेशा टाइम पे करना चाहिए, कंप्लीट करना चाहिए। पेरेंट्स को बार बार बोलना नहीं चाहिए कि आप काम कर लो, अप, अपने को खुद को काम अपना प्रॉपर टाइम से और सही समय पे करना चाहिए। थर्ड टॉपिक लिखा हुआ है प्लेइंग ऑल टाइम, अपन को हमेशा ऑल टाइम नहीं खेलना चाहिए, ये तो आपको ही पता है। प्लेइंग ऑल टाइम, क्या अपन को एनी टाइम खेलना चाहिए? नहीं खेलना चाहिए any time. Obeying all the elders, obeying the elders का अर्थ है हमेशा बड़ों की बात को मानना चाहिए, उनकी बात का रेस्पेक्ट करना चाहिए, आदर करना चाहिए, उनकी बात को इधर उधर टाल मटोल नहीं करनी चाहिए। तो अब इसमें से आपको देख के इसके आंसर देने हैं। अब देखो फर्स्ट लिखा हुआ है, ये आपके करेक्ट होगा, keeping the things at their proper place. तो आंसर में क्या आएगा, keeping the things at their proper place, मतलब अपन को सही जगह पे हर चीज को रखनी चाहिए। सेकंड लिखा हुआ है completing class work homework in time, हमेशा अपन को का क्लास वर्क को और होमवर्क को टाइम पे करना चाहिए, तो ये भी सही होगा। सेकंड भी आएगा इसमें आंसर में। फिर थर्ड वाला नहीं आएगा क्योंकि अपन को एनी टाइम नहीं खेलना चाहिए, तो इसका ये क्रॉस हो जाएगा, थर्ड वाला नहीं आएगा। और फोर्थ वाला ओबेइंग ऑल द एल्डर्स, हमेशा बड़ों की बात को मानना चाहिए और उनका आदर करना चाहिए, उनकी बात को हमेशा ऐसे टाल मटोल नहीं करनी चाहिए, जैसे बड़े बोलते हैं वैसे उनकी बात को स्वीकार करना चाहिए। तो थर्ड भी इसका आंसर आएगा। ये इसके तीनों आंसर हो गए। अब ये आपको काम कंप्लीट नीट एंड क्लीन अपने होमवर्क है और अपनी नोटबुक के अंदर आपको ये काम करना है और इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। Thank you.